एदल किस्कू एक। तुम्हें सोचते हुए खुद को देखता हूँ तो सुंदर दिखता हूँ, उमड़ता है अनचाहा प्यार। इस तरह से तुम्हें सोच पाना मुमकिन हुआ है कितनी रातों की बेतरतीबी के बाद, जैसे बहुत इंतज़ार के बाद महुआ से मिलने की आस में आसमान को तकते हैं घास। मेरे पैदा होने के सैकड़ों साल पहले से बांसलोई तुम्हें जानती है। हर बरसात तुम्हें देखने आ, देखने आती रही हरहराती। साल भर धूप सहते अपने चट्टानों के सीने में आस भरी नमी भरकर जाती रही। पहचानता है सखुआ का जंगल भी, जो हर पतझड़ में अपने पत्ते गिराता इस आस में कि पत्तों की खड़खड़ाहटों से जान ले तुम्हारा आना। तुम्हारी आस में जंगल नहीं भूले हरा होना, नहीं भूला केंदु भी टह टह पीला होना। ये बचे रह गए पहाड़, जंगल के पेड़, बासलोई का पानी, गवाह है उम्मीद के बचे होने का। अंततः तुम भागी आई असम के चाय बागानों से। दो, एदल किसको दो। बेतरह हंसी फूट रही थी दोनों की अब तक। बतियाते घंटा बीत गया था फोन पर। बाहा परब में आओगी? इस सवाल के बाद थोड़ी देर के लिए मौन पसर गया दोनों के बीच। लगा पूछने के लिए पूछना कितना खराब है। बात को संभालते हुए मैंने पूछा, फोन नया ले लिया? हाँ, कल ही लिया है, लेकिन पहले वाला फ़ोन ही ज़्यादा पसंद था। बहुत समय उसने तुम्हारी हथेलियों में जो बिताया था। मैं यहाँ चाय बागानों में तुम्हारे स्पर्शों में ही बची हुई हूँ। कोई हमारी भाषा नहीं बोलता यहाँ, हमारे लहजे तक में हमसे नहीं बतियाता। दूसरों की भाषा न जानना स्वाभाविक है, पर इंसान ऐसा क्यों हो जाता है, अपनी ही भाषा में इतना कड़वा कैसे हो जाता है। छोड़ो तुम बताओ, छोड़ो तुम बताओ, कहाँ कहाँ घूम आए इस बीच। मुझे तो अब आदत हो गई है इन बातों की। तुम्हारा मामा ही कितने प्यार से बोलता था, पर क्या फ़ायदा हुआ। हमारा खेत तो अब वही जुतवा रहा है ना, पोखरा का मछली भी वही खा रहा है।
इस बार शायद बाबा की आखिरी याद उस कटहल के पेड़ को भी बेच दे। सोच के भी कांप उठती हूँ कि साथ बिताए हमारे उस छांव पर भी आरी चला देगा वो। इतना मीठा बोलता था कि कटहल के लट्ठा जैसा फंस गए। सेमल के पेड़ को बेच दिया और मैं उसकी रुई की तरह उड़ती हुई यहाँ चाय बागानों में आकर फंस गई। तुमको बहुत पसंद था सेमल का गाछ। प्यार से हमको एदल बुलाते थे तुम। क्या पता था मेरे ही नाम का कांटा मुझे ही चुभ जाएगा। जब काट कर पटरा निकाला जा रहा था, बाबा खटिया में आखिरी सांस ले रहे थे। तुमको बहुत याद किए थे। बोले थे, हो सके तो दूर रहना उससे, उसके ही लिए। वह सिर्फ सेमल का फूल देख रहा है, कांटा नहीं सह पाएगा बेचारा। बाबा के बाद कौन बचा था? बाबा के बाद कौन बचा था जो घर चलाता? आयो का हालत तो जानते ही थे। तुम्हारा घर वाला बहुत मदद किया, लेकिन हमारे ही जमीन पर हमको रोजगार दे दिया था। बदले में बचने भर भात तरकारी भी दे देता था। ऐसा कितने दिन चलता? इसलिए रमकू के साथ चले आए असम। अच्छा लगता है तुमसे बात करके। फोन पर भी हड़िया जैसा महकता है तुम्हारा मुंह, भरोसा भी होता है। पर अच्छा सुनो, तुम अगर सचमुच जानना चाहते हो तो ठीक से सुनो। बाहा परब में तो नहीं आ पाऊंगी, पर आऊंगी ज़रूर। इस बार बरसात में आऊंगी, अपने उसी घर में हमेशा के लिए। अपना खेत इस बार मैं ही जोतूंगी और मछली भी मैं ही पालूंगी अपने पोखरा में।